हेलो दोस्तों, आज के क्लास में हम स्टार्ट करेंगे ball mill. इस लेक्चर में हम लोग ball mill का कंस्ट्रक्शन, प्रिंसिपल, वर्किंग और critical speed of ball mill का डेरिवेशन देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग definition देखते हैं कि ball mill का definition क्या होता है। ball mill की definition की बात करें तो ये भी एक प्रकार का grinding equipment है जो इंटरमीडिएट पार्टिकल्स को फाइन पार्टिकल्स में कन्वर्ट करता है। प्रिंसिपल की बात करें तो यह इम्पैक्ट के प्रिंसिपल पे वर्क करता है। इसमें दो प्रकार के फोर्स लगते हैं, एक इम्पैक्ट फोर्स और एक एट्रिशन फोर्स। कंस्ट्रक्शन की बात करें तो ball mill में एक प्रकार का सिलेंड्रिकल सेल होता है जो हॉरिजॉन्टली एक्सिस पे रहता है, अर्थात एक्स एक्सिस पे। इस एक्सिस की बात करें तो इसमें एक छोटा सा एंगल के द्वारा हम लोग बॉल को हिट करते हैं और बॉल के स्पीड पे डिपेंड करता है कि हम लोग का कर्सिंग होगा कि नहीं होगा, जो हम लोग आगे देखेंगे। इसका कंस्ट्रक्शन और अच्छा से समझने के लिए आपको इसका फिगर देखना पड़ेगा किस प्रकार का होता है। ये देखिए, अच्छा से समझाने के लिए मैं आ, लेजर का यूज करूँगा। ये देखिए, कुछ इस प्रकार का एक सेल होता है। ये जो है आपका ये पूरा का पूरा सेल है, ठीक है। यहाँ से हम लोग फीड को डालते हैं। ये सेल जो है का आपका एक मोटर से कनेक्ट रहता है। जब वो मोटर रन करता है तो आपका ये जो सेल है ये भी रोटेट होता है। इस सेल के रोटेट होने से बॉल भी नीचे से रोटेट करता है और आपका कर्सिंग हो जाता है। तो ये ओवरऑल कंस्ट्रक्शन था। अब हम लोग इसके वर्किंग की बात करेंगे। तो ये आप वर्किंग देख सकते हैं। ये जो आपका ये सेल है, ठीक है, ये जो आप देख रहे हैं सेल तो आप लोगों ने देख लिया। हम लोग पेन की बात करेंगे। चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं, इसका वर्किंग समझेंगे। वर्किंग में अभी जो आप लोगों ने देखा था वो जैसे ही रोटेट करता है तो बॉल एक दूसरे के ऊपर टक्कर मारता है, टक्कर मारता है तो आपका कर्सिंग हो जाता है। विशेष जानकारी के लिए आप ये पढ़ सकते हैं। इसमें सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा हम लोग जो है बैक जाएंगे। यहाँ से देखिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से फीड को इनपुट करते हैं। जैसे हम लोगों ने यहाँ से फीड डाला, इसके अंदर जो है बहुत प्रकार का बॉल होता है, ठीक है। ये बॉल देखिए, जब हम लोग इसको रोटेट करते हैं तो ये कुछ इस डायरेक्शन में रोटेट होना स्टार्ट करता है। भाई मेरे, जब ये पूरा सेल आपका रोटेट करेगा तो ये बॉल क्या होगा ना, एक दूसरे के ऊपर टक्कर मारेगा। टक्कर मारने से ये बॉल जो है ना, ये जो आपका फीड है, इस फीड को हिट करेगा। जैसे ही हिट करेगा ये टूट जाएगा। फिर हिट किया इस फीड को, इस फीड को हिट किया, हिट करते करते ये सारे फीड को तोड़ देता है। अब देखिए, एक बार तो हिट किया, उसे फीड टूटा, वो तो हो गया आपका इम्पैक्ट। जब इस दोनों बॉल के बीच में ये आपका फीड आएगा तो ये दोनों बॉल के फ्रिक्शन की वजह से भी ये टूट जाएगा। तो इसको हम लोग बोलेंगे एट्रिशन। अर्थात ये जो है इम्पैक्ट और एट्रिशन की वजह से यहाँ पे आपका फीड ब्रेक हो रहा है। ये था ओवरऑल आपका वर्किंग जो हम लोग इस वीडियो के थ्रू समझ सकते हैं। देख लीजिए आपका किस प्रकार ये रन कर रहा है, ठीक है।
ये देखिए बॉल आपका कैसे रोटेट कर रहा है, इस प्रकार आपका कर्सिंग होता है यहाँ पे, ठीक ना। तो ये आपका कुछ वर्किंग है, वर्किंग आप लोग पढ़ लेंगे, समझ में आ जाएगा। जो हमने बोला उसी को पूरा लैंग्वेज बना के लिख दिए हैं सेमेस्टर एग्जाम को पास करने के लिए। अब हम लोग समझेंगे। अब देखिए ये मान लीजिए आपका सेल है, ठीक है, ये पूरा का पूरा जो है ये सेल है, ठीक। इस सेल में ये बॉल जो है इस प्रकार का ये सारा बॉल इसमें रखा हुआ है, ठीक है। अब मेरे दोस्त एकदम आराम से समझेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। अब देखिए लो स्पीड पे जब आप सेल को रोटेट करेंगे तो ये बॉल जो है ना यहाँ तक आएगा, ठीक है, फिर वापस डाउन चला जाएगा, फिर वहाँ ऊपर जाएगा, फिर डाउन चला जाएगा। तो इस स्थिति में आपका एट्रिशन की वजह से जो है ग्राइंडिंग हो जाएगा। तो जब आपका लो स्पीड पे रन करता है ना तो उसे हम लोग कहते हैं कैस्केडिंग, कैस्केडिंग, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग हाई स्पीड की। हाई स्पीड से पहले हम लोग करेक्ट स्पीड, मीडियम स्पीड की बात करेंगे। एक स्पीड ऐसा होता है कि बॉल आपका जो है यहाँ तक आता है, फिर यहाँ से वापस इस प्रकार गिर जाता है। अब देखिए यहाँ से जो बॉल गिर रहा है ना, ये इम्पैक्ट फोर्स लगाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं कैस्केडिंग हो गया आपका, इसको बोलते हैं हम लोग cataracting, C A T A R cataracting, इसको बोलते हैं कैटरेक्टिंग। इसमें देखिए यहाँ से जो गिर रहा है यहाँ पे आपका इम्पैक्ट फोर्स लग रहा है, इम्पैक्ट की वजह से यहाँ पे ग्राइंडिंग हो रहा है। अब देखिए यदि आप सेल को हाई स्पीड में रन कर देंगे तो ये बॉल वापस गिरेगा नहीं, इस सेल में ही चिपक के रोटेट करना शुरू कर देगा। इस स्थिति में आपका ग्राइंडिंग नहीं होता है, नो ग्राइंडिंग। कब ग्राइंडिंग नहीं होगा? जब आप सेल को हाई स्पीड में रन कर देंगे तो ग्राइंडिंग आपका नहीं होगा। इसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रीफ्यूजिंग, सेंट्रीफ्यूजिंग। अब देखिए यहाँ पे क्या सीन है ना, अगर आपको आराम से सुनिएगा, अगर आपको ग्राइंडिंग करना है, अगर आपको ग्राइंडिंग करना है तो उस स्थिति में क्या करना पड़ेगा मेरे दोस्त, बॉल को सेंट्रीफ्यूजिंग के स्पीड पे रन नहीं करना पड़ेगा। सेंट्रीफ्यूजिंग जितना स्पीड पे हो रहा है उससे कम स्पीड आपको रखना पड़ेगा। तो उससे कम स्पीड रखने के लिए ही हम लोगों ने डेरिवेशन करेंगे अब critical speed of ball mill. Critical speed of ball mill ये बताता है कि आपके ball mill का जो सेल है उसका स्पीड कितना रखना है। इतना रखेंगे कि मेरा ग्राइंडिंग हो जाए और सेंट्रीफ्यूजिंग स्टार्ट ना हो। तो critical speed of ball mill की definition की बात करें तो वह मिनिमम स्पीड है जिस स्पीड पर आपका सेंट्रीफ्यूजिंग स्टार्ट होता है। सेंट्रीफ्यूजिंग का मतलब क्या हो गया कि बॉल आपका सेल में चिपक जाएगा, ग्राइंडिंग नहीं होगा। तो हम अब लोग जो है डेरिवेशन करेंगे क्रिटिकल स्पीड का। तो ये आपका कुछ डायग्राम है इस प्रकार का।
पेन बदलना पड़ेगा, रेड लेता हूँ मैं। ये देखिए, ये आपका डायग्राम है। इसमें ये आपका सेल इमेजिन कीजिए, ये आपका सेल है और ये जो है यहाँ पे ये आपका एक बॉल है, ठीक। इस बॉल का जो रेडियस है स्मॉल are है और ये जो सेल है इसका रेडियस कैपिटल आर है। यदि बॉल के रेडियस और सेंटर की बात करें तो क्या हो जाएगा, capital R minus small R हो जाएगा। अब इस बॉल पे दो प्रकार का फोर्स लग रहा है, एक ड्यू टू ग्रेविटेशनल की वजह से एक नीचे फोर्स लग रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स जो कि एम जी है, और एक अपवर्ड जो कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है। यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का फॉर्मूला होता है M V square divided by R minus R, ठीक है। यहाँ पे जो भी आपका ये पेरिफेरल वेलोसिटी कहलाता है। इसमें दो फोर्स लग रहे हैं, एक ग्रेविटेशनल फोर्स और एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अब हम लोग समझिए, ये देखिए इसमें यदि आप लोग कंसीडर करेंगे तो एक बी पॉइंट है जिसपे आपका बॉल दिया गया है, ठीक है। और आर माइनस आर जो है आपका, आर माइनस आर, ये आर माइनस आर ये रिप्रेजेंट करता है कि आपका डिस्टेंस जो है बॉल और सेंटर के बीच का कितना डिस्टेंस है, ठीक है। हमने ये अल्फा लेट कर लिया, मान लिया कि अल्फा जो है आपका ओ बी के बीच का, इसके और इसके बीच का एंगल है। और इस बॉल पे दो प्रकार के फोर्स लग रहे हैं। कौन कौन फोर्स लग रहे हैं? एक फोर्स जो ग्रेविटी की वजह से लग रहा है एम जी, जहाँ पे एम क्या है आपका मास ऑफ the ball है, और दूसरा फोर्स जो आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का फॉर्मूला होता है M V square divided by R minus R, where V is the peripheral speed. ये आर माइनस आर क्या है? ये एक प्रकार का रेडियस है, ठीक है। रेडियस किसके किसके बीच का? ये देखिए इस सेल का पूरा रेडियस are है, इस बॉल का रेडियस स्मॉल आर है। तो इस बॉल और इस सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना होगा? आर माइनस आर. सो हमने लिया आर माइनस आर, ठीक है। अब देखिए हम लोग यदि बात करें critical speed of ball mill के डेफिनेशन का, तो वो होता है the minimum speed at which the centrifuging occurs is called the critical speed of ball mill. अब देखिए एकदम आराम से समझिएगा, कोई जल्दबाजी नहीं है। आ, थोड़ा मैं बैक जाऊंगा, एक बार इस डायग्राम को समझाएंगे। अब देखिए यहाँ पे जो दो फोर्स लग रहा है, कौन कौन फोर्स? एक ग्रेविटेशनल फोर्स और एक लग रहा है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। अगर ये दोनों फोर्स आपस में इक्वल हो जाए तो क्या होगा? ये दोनों फोर्स आपस में इक्वल हो गया तो ये सूचित करेगा कि ये बॉल जो है आपका यहाँ पे आके यहाँ पे आके निश्चित रूप से नीचे गिर जाएगा। अगर किसी केस में मान लीजिए मान लीजिए अगर आपका ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज़्यादा हो गया, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जो है अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, ठीक है। अगर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स ज़्यादा हो गया तो मेरे दोस्त क्या होगा, ये बॉल जो है आपका गिरेगा नहीं, इसी के साथ रोटेट करना शुरू कर देगा, सेंट्रीफ्यूगिंग स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर ये दोनों इक्वल रहा तो यहाँ पे आके बॉल आपका जो है निश्चित रूप से गिर जाएगा।
तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अब ग्रेविटेशनल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को इक्वल करेंगे। एक और बात यहाँ पे देखिए, यहाँ ग्रेविटेशनल फोर्स एम जी लग रहा है, ये एंगल अल्फा है तो ये एंगल भी आपका क्या हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा। और इस कंपोनेंट की वजह से, इस एम जी की वजह से इस कंपोनेंट पे कितना फोर्स लगेगा, एम जी कॉस अल्फा। और इधर की बात करेंगे तो इधर कितना लगेगा, एम जी साइन अल्फा। हम लोग लेंगे इस बॉल को यहाँ पे इक्वल करेंगे कि इस बॉल पे जो फोर्स लग रहा है ग्रेविटेशनल फोर्स और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, ये दोनों इक्वल है। ये दोनों इक्वल होगा तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, M V square divided by R minus R equals to M G cos alpha. इस स्थिति में क्या होगा, आपका बॉल निश्चित रूप से फॉल डाउन करेगा। अगर ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स बड़ा हो गया और ग्रेविटेशनल फोर्स छोटा हो गया तो बॉल आपका नीचे नहीं गिरेगा, ये इसमें सेल में सट के आगे मूव करता रहेगा। ठीक है, ये आपका क्रिटिकल स्पीड का definition है। अब देखिए, अब हम लोग जो है करेंगे मेरे दोस्त आराम से, आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स दोनों क्या होगा, इक्वल। जब दोनों का आप लोग इक्वल करेंगे तो हम लोग वहाँ से लिख सकते हैं M G cos alpha equals to M V square divided by R minus R. यहाँ से आप लोग कॉस अल्फा का वैल्यू निकाल लीजिए। कॉस अल्फा क्या हो जाएगा, M V square divided by M G R minus R. ठीक है, यहाँ से आपका एम एम कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये कॉस अल्फा हो गया V square divided by G R minus R. अब देखिए, अब हम लोग जो ये जो आर है आपका, ये सॉरी ये भी जो है आपका, ये भी क्या है, ये भी आपका है पेरिफेरल वेलोसिटी, पेरिफेरल वेलोसिटी। ठीक है, और हम लोग जानते हैं चूंकि peripheral velocity equals to two pi N, two pi N into radius, radius क्या लेंगे, आर माइनस आर, जहाँ पे एन क्या है आपका रिवॉल्यूशन पर मिनट, आरपीएम है। ठीक है, अब मेरे दोस्त इस v का वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे। सब्स्टिट्यूटिंग के बाद ये लेंगे हम लोग यहाँ पे कॉस अल्फा। चलिए पुट कीजिए, v के जगह पे अब हम लोग क्या लिख सकते हैं, two pi N R minus R. ठीक है, ये है आपका आर माइनस आर, तो ये, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा। ठीक, तो हम लोग को क्या मिल जाएगा यहाँ से मेरे दोस्त, एकदम आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं है। ये देखिए एक यूनिट ये यहाँ पे भी स्क्वायर है ना, तो इसको टू यूनिट लेना पड़ेगा, two pi N into R minus R. ठीक है, अब देखिए कोई जल्दबाजी नहीं है, एकदम जल्द, ये आर माइनस आर तो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो कॉस अल्फा क्या हो जाएगा मेरे दोस्त, कॉस अल्फा हो जाएगा, मल्टीप्लाई कीजिए टू टू जा फोर, ठीक है, four pi square एन स्क्वायर और ये हो जाएगा आपका आर माइनस आर, ठीक है। और नीचे यहाँ पे जी था डिवाइडेड बाय जी, इसके डिवाइडेड बाय क्या लग जाएगा, जी। अब देखिए, अब हम लोग यहाँ से बात करेंगे क्रिटिकल स्पीड की। एट क्रिटिकल स्पीड, मेरे दोस्त क्रिटिकल स्पीड पे क्या सीन होता है ना, एट क्रिटिकल स्पीड की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे alpha equals to zero degree हो जाता है। जब alpha equals to zero degree हो जाएगा तो कॉस अल्फा का मान कितना हो जाएगा, वन। कॉस अल्फा क्या हो जाएगा, वन। और ये जो आपका एन है ये हो जाएगा आपका क्रिटिकल स्पीड। एन जो है किसमें बदल जाएगा, क्रिटिकल स्पीड में बदल जाएगा। अब देखिए हम लोग सबका वैल्यू पुट करेंगे, ये स्टैंडर्ड है कि अल्फा का मान वन। अब देखिए कॉस अल्फा वन ले रहे हैं, ठीक है, कॉस अल्फा वन हो जाएगा तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये one multiply by G, one multiply by G, cross multiplication, तो ये हो रहा है आपका फोर पाई स्क्वायर और ये एन सी का स्क्वायर और ये आर माइनस आर. यहाँ से आप लोग निकालिए एन सी, एन सी का square divided by equals to क्या हो जाएगा, G divided by four pi square R minus R. N C आपका जब उस साइड यदि आप लोग भेज दें, नहीं छोड़िए क्या भेजना, तो ये क्या हो जाएगा आपका N C square divided by G four pi square R minus R. ये था आपका क्रिटिकल स्पीड का फॉर्मूला। यहाँ तक आपको बोर्ड एग्जाम में डिराइव करना पड़ेगा। ये ओवरऑल था ball mill का। यदि आप लोग एग्जाम में यहाँ तक कर देते हैं तो आपको फुल में फुल मार्क्स मिल जाएगा। ball mill में क्रिटिकल स्पीड क्या होता है, वह मिनिमम स्पीड होता है जिस पर सेंट्रीफ्यूगिंग स्टार्ट हो जाता है। थैंक यू वेरी मच हमारे वीडियो में बने रहने के लिए।